हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नमबर 6, ट्रेंगल, क्लास स्टेंथ का NCRT सलूशन करेंगे और इसमें 6.2 एक्सरसाइज करेंगे और इस वीडियो में सिर्फ फर्स्ट कोर्षिन करेंगे तो हमारा पहला कोर्षिन है, in figure 1 and 2, D is parallel to BC, find EC in first and AD in second देखें, स्टुडेंट्स, यहाँ पे आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा दो figure, first number figure और second number figure आप first number figure में देखेंगे, एक triangle बना हुआ है, ABC, ठीक, और इसमें यह कह रहा है ना कि अगर हम बात करें, तो जो given है हमारे यहाँ पे, DE आपको जो दिख रहा है ना, वो DE BC के parallel है, ठीक, और इसमें जो है हमें EC को find करना है, तो चलिए हम EC को find करते हैं, देखें, first question का solution यह है, कि जो triangle दिया हुआ है, उसमें हम जानते हैं कि DE जो है, वो VC के parallel था, ठीक, अब देखें, यहाँ पर क्या होगा, कि अगर हम लोग Thales theorem पढ़े हैं, तो उसके अनुसार हम लोग लिख सकते हैं, AD upon DB is equal to AE upon EC, ठीक, यह हमारा आया कहां से, Thales theorem से, ठीक, ना, हम लोग basic proportional theorem या फि उसके अनुसार यह चीज़ होगा, ठीक, अब देखें, जो AD की value थी 1.5, और DB की value कितनी थी, 3, और AE की value कितनी है, 1, जो हम इस पूरे चीज़ को solve करेंगे, तो हमारी यहाँ से EC की value कितनी आएगी, 2 cm, और आप लोग जो है, second question अपने से EC formula का यूज़ करते हुए solve करेंगे,